हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले महीने 11 अगस्त 2023 को कोर्ट ने एक आदेश जारी किया जिसमें ये बताया गया कि जो भी B.Ed holders हैं वो अब से प्राइमरी टीचर की पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे और केवल जो BTC होल्डर है या फिर जो डिप्लोमा इन एजुकेशन होल्डर है वही प्राइमरी टीचर की पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। और ये नोटिस आते ही एक बहुत बड़े वर्ग में, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो B.Ed होल्डर थे और प्राइमरी टीचर बनना चाहते थे, उनके अंदर निराशा उत्पन्न हो गई और चिंता करने लगे। और ऑब्वियसली ये निराशा की बात भी है क्योंकि सरकारें या फिर कोर्ट जो है बीच बीच में नियम चेंज करते रहते हैं। कुछ सेशन के लिए कुछ और नियम रहता है, अगले सेशन के लिए कुछ और नियम हो जाता है। इससे जो है करियर का पाथ डिसाइड करने में बड़ी दिक्कत होती है और लाखों कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। फिलहाल जो भी निर्णय हुआ है उसी से रिलेटेड, उसी से जुड़ा हुआ एक और नोटिस आज केंद्रीय विद्यालय संगठन ने आप सभी लोगों के लिए जारी किया है। एक इंपॉर्टेंट नोटिस है, इसलिए आज के वीडियो में उसी नोटिस के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि उनसे किन किन लोगों को फायदा हो रहा है और उसमें क्या करना है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं एक नोटिस मैंने ओपन कर रखा है जो केंद्रीय विद्यालय संगठन के RPS section and recruitment section की तरफ से जारी किया गया है और आज की ही डेट में बारह नौ दो हज़ार तेईस में है। और इसमें क्या लिखा गया है ये मैं सरसरी निगाह से आपको बता दूं कि इसमें ये बताया गया है कि जैसे ही कोर्ट ने आदेश जारी किया कि अब B.Ed वाले प्राइमरी टीचर की पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, तब से इस जो जो रिक्रूटमेंट चल रहा है जिसका इंटरव्यू वगैरह भी करा लिया गया है, केवल रिजल्ट आने आना, आना बाकी है, उसमें जो B.Ed डिग्री धारक थे वो ऑटोमेटिकली बाहर हो जा रहे हैं। लेकिन इसके बाद जैसे ही ये निर्णय आया उसके बाद बहुत सारे ऐसे कैंडिडेटों ने कैंडिडेट्स ने अपना रिप्रेजेंटेशन केंद्रीय विद्यालय संगठन को भेजा कि उनके पास BTC की भी डिग्री थी या डीएलएड की भी डिग्री थी और साथ ही साथ में उनके पास B.Ed की भी डिग्री थी, लेकिन फॉर्म अप्लाई करते वक्त उन्होंने B.Ed को मेंशन किया, BTC को मेंशन नहीं किया, इसलिए उनको मौका दिया जाए। तो इसके रिस्पांस में केंद्रीय विद्यालय संगठन का कहना है कि ठीक है, वो उनको भी अलाउ करेंगे, फिलहाल उनके लिए मॉडिफिकेशन के लिए एक पोर्टल ओपन करेंगे, उसमें मॉडिफाई कर दीजिए। यहाँ पे आप एक बार थोड़ा सा देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। कंसेंट जो रेज किया गया था वो ये था कि consent consequent to the above numerous representation, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ numerous representation have been received from the candidate to consider their qualification of two year diploma, stating that they have both the qualification of diploma and B.Ed but have filled the qualification of B.Ed in the online application. उन्होंने कहा कि उनके पास B.Ed भी है, उनके पास डिप्लोमा भी था, B.Ed भी था, डिप्लोमा भी था, दोनों डिग्री थी, लेकिन उन्होंने फॉर्म अप्लाई करते वक्त केवल B.Ed को मेंशन किया, डिप्लोमा को मेंशन नहीं किया, तो उनको मौका दिया जाए। तो ऐसे रिप्रेजेंटेशंस को KVS ने कंसीडर किया और उन्होंने अभी क्या किया है, the window will be made operational from thirty nine, कल से, कल सुबह नौ बजे से लेके सेवनटीन सितंबर तक ये विंडो ओपन रहेगा और उसमें आप जाके अपनी qualification को अगर B.Ed अप्लाई कर रखा है तो उसको BTC करा दीजिए, अगर B.Ed B.Ed BTC दोनों है तो, या आप डीएलएड दोनों है तो। लेकिन अगर आप केवल B.Ed ही है तो आपके लिए अभी भी कोई अच्छी खबर नहीं है। तो ये एक इंपॉर्टेंट सूचना थी जो केंद्रीय विद्यालय संगठन ने आज ही के दिन पे अपनी वेबसाइट पे डाला है और आज ही मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक फैला रहा हूँ, क्योंकि ये एक हफ्ते का जो भी चार पाँच दिन का टाइम है उसके अंतर ये अंतर उसके अंदर ही ये अपनी सुधार आप लोग कर दीजिए ताकि आपको भी मौका मिल सके। Thank you very much for watching this video.